लॉकडाउन के टाइम पे बहुत जने कुकिंग करना स्टार्ट किए और अभी प्लान कर रहे होगे किचन के लिए अलग अलग अप्लायंस लेने की, जैसे कि मिक्सी। तो आज हम लोग Sujata super mix mixer grinder का रिव्यू करेंगे। ये मैंने ख़रीदा है और इसमें दो मीडियम जार आते हैं, एक बड़ा जार आता है, 900 वाट का मिक्सर है और ये वही ब्रांड का प्रोडक्ट है जो मैक्सिमम खाने की दुकानदार और होटल वाले यूज़ करते हैं। तो और मेरे chatoron कैसे हुआ आप, चलिए रिव्यू देखते हैं। चलिए सीधा सीधा बात करते हैं। मैंने ये वीडियो होली के टाइम पे बनाया था और डब्बा खोल लिया है। ये Sujata super mix mixer grinder है। इसमें 900 वाट की मोटर आती है जो काफ़ी पावरफुल होती है। इसी के साथ में एक छोटा चटनी का जार आता है, एक मीडियम साइज़ का मिक्सर ग्राइंडर जार और एक बड़ा साइज़ का ब्लेंडर जार मिलता है। इसको अब ओपन करते हैं। मैनुअल आया सबसे पहले तो इसमें दिखा रहे हैं कि ब्लेंडर जार को आप नीचे की तरफ से भी खोल सकते हैं। ये मिक्सी से मेरा पुराना रिश्ता है तो मैं आपको इसके बारे में भी एक चीज़ बताऊंगा। और लास्ट में लिखा है दो साल की वारंटी मिलेगी और नीचे रबर स्टैम्प का ऑप्शन लिखा है। ऑनलाइन ख़रीदा था तो स्टैम्प लगा हुआ नहीं है, प्रॉब्लम आ सकती है, इसी वजह से ऑफलाइन ख़रीदिएगा ये मिक्सर को। लेकिन अगर सही पीस आ गया तो दो साल तो कुछ भी नहीं है ये मिक्सी के लिए। और साथ ही में मार्केटिंग लीफलेट आया है जो कमर्शियल रेंज प्रमोट कर रहे हैं ये लोग, इन सभी को हटाते हैं। ये देखिए इसमें एक एक्स्ट्रा गियर भी दिया गया है, लेकिन ये गियर प्लास्टिक का है। मेरी जो नॉर्मल वाली sujata mixi है dynamix, उसमें तो मेटल का है। चलिए ये बात बाद में डिस्कस करेंगे, अभी इसको ओपन करते हैं। ये सुपर मिक्स मॉडल है तो इसमें एक ट्रांसपेरेंट ब्लेंडिंग जार मिलता है जो अनब्रेकेबल होता है। ये टूटता बिल्कुल भी नहीं है, तो उस बात की टेंशन मत लीजिएगा। इसमें स्मूदी, जूस, मिल्क शेक वगैरह एकदम मस्त बनेंगे। ये 1.5 लीटर का जार है और मुझे अच्छी तरह याद है 2009 में पापा ने powermatic plus mixer grinder ख़रीदा था जो जूसर के साथ आता है। वो शायद 750 वाट का था, उसमें ये जार काफ़ी बड़ा था। मैं अपने हाथ से मेजर कर रहा हूँ तो मेरे को पता चल रहा है ये काफ़ी छोटा है। और इसको नीचे से भी ओपन कर सकते हैं साफ़ करने के लिए, लेकिन मत खोलिएगा दोस्तों, लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है बाद में अगर ये अच्छी तरह सील नहीं हो तो। ऐसे ही अच्छी तरह साफ़ हो जाता है। अब चलिए दूसरा जार देखते हैं। ये मीडियम जार है, सबसे ज़्यादा यही इस्तेमाल होगा। इसमें ड्राई और वेट ग्राइंडिंग दोनों कर सकते हैं, मतलब आप गरम मसाला भी पीस सकते हो और दाल का बैटर भी पीस सकते हो। और तीसरा जो छोटू सा जार आता है ये चटनी का है, ये शायद 400 सौ एम एल का है और इसमें चटनी बहुत अच्छी बनती है कम क्वांटिटी में भी। अब देखते हैं इसमें एक कवर या प्रोटेक्टर भी दिया गया है, ये सपोर्ट के लिए दिया है। पहले जो मॉडल्स आते थे उसमें नहीं देते थे। इससे आपके मिक्सी का सपोर्ट नहीं टूटेगा। जो 2009 में हम लोग ने मिक्सी खरीदी थी ना, उसका 3 या 4 साल बाद सपोर्ट टूट गया था। उसके बाद उसको एकदम ज़ोर से पकड़ना पड़ता था, वरना वो गियर मैच नहीं करती थी। मैं ये सपोर्ट की बात कर रहा हूँ।
केबल भी देख लेते हैं, सही लंबा केबल दिया गया है नॉर्मल किचन के लिए, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसको ऑन करते हैं। इसकी 900 वॉट वाली डबल बॉल बेयरिंग की जो मोटर है ना, उसको आप लो, मीडियम और हाई स्पीड में चला सकते हो। ये तीन सेटिंग मिलती है। इसमें पल्स बटन नहीं मिलता है, ओवरलोड रीसेट बटन भी नहीं मिलता है, लेकिन विप बटन मिलता है जो आपको नीचे दिख रहा है। इससे आप फुल स्पीड में मोटर को चला सकते हो। मिक्सी चल रही है अच्छी तरह। टेस्टिंग करते हैं आप सबसे पहले ड्राई ग्राइंडिंग कर कर। ये मीडियम जार में मैंने गरम मसाला के इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं, ये सारे भुने हुए मसाले हैं। अब इनको ग्राइंड करते हैं। मेरे को ये थोड़ा सा अलग अलग लग रहा है, मतलब जार भी अलग लग रहा है, लिड भी अलग लग रहा है, बाद में डिस्कस करेंगे, पहले ग्राइंडिंग करते हैं। sujata है तो ग्राइंडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। देखिए एकदम मस्त ग्राइंडिंग हुई है। इससे भी ज़्यादा फाइन ग्राइंडिंग कर सकते हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। फटाफट से एक चटनी भी बनाकर देखते हैं छोटे जार में। ये भी एकदम सिल्की स्मूथ बनी है और छोटा सा जार है तो इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में चटनी नहीं बनानी पड़ती है, चार जने के लिए ये काफ़ी रहती है। अब जो लास्ट वाला जार है, प्लास्टिक वाला, अनब्रेकेबल वाला, इसमें लिक्विड्स मस्त बनते हैं ना, तो एक मिल्क शेक बनाकर देखते हैं। मैंने बहुत सारी आइस डाली है इसमें, आइस को क्रश करने के लिए, साथ ही में थोड़ा सा दूध और ठंडाई। होली के टाइम पे था ना, तो मैंने ठंडाई बनाई थी। ढक्कन लगाकर इसको ग्राइंड करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। बहुत सारी मिक्सी जो होती है ना, उसमें ब्लेंडिंग एक्शन सही नहीं होता है, जिसकी वजह से आइस क्रश नहीं होती है। मैं सिर्फ सस्ती मिक्सी की बात नहीं कर रहा हूँ, महंगी मिक्सी की भी बात कर रहा हूँ। हज़ार बारह सौ की मिक्सी में भी वैसी प्रॉब्लम आती है और पंद्रह बीस हज़ार की मिक्सी में भी वैसी प्रॉब्लम आती है। एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ। ये बिल्कुल अच्छी तरह ब्लेंड हो चुका है। इतने सारे होटल वगैरह ये ब्रांड यूज़ करते हैं, उसका कोई तो रीज़न होगा। अब चलिए ख़रीदने से पहली वाली बात करते हैं और कंक्लूजन में जाते हैं। मेरे पास दो sujata की मिक्सी है, एक सुपर मिक्स जो अभी हम लोग ने ओपन करी और एक Dynamix जो मैं रेगुलरली वीडियोस में यूज़ करता हूँ। इन दोनों का फ़र्क आप देखिए, पहले तो गियर का फ़र्क है जिससे मिक्सी घूमती है। सुपर मिक्स में प्लास्टिक, Dynamix में मेटल। मेटल वाला काफ़ी अच्छा रहता है। जो प्लास्टिक का गियर रहता है ना, वो दो तीन साल के बाद घसने लगता है। मेरे पास पहले Powermatic plus जो मिक्सर थी ना, उसमें भी प्लास्टिक का था और मैंने दो बार गियर उसका रिप्लेस करवाया था। बॉडी तो बिल्कुल सेम सेम है। अब जार भी चेक कर लेते हैं।
दोनों में चटनी जार और मीडियम जार सेम सेम मिलते हैं, लेकिन फ़र्क है दोस्तों। जैसे मैंने आपको पहले बताया था ना, मेरे को अलग-अलग लग रहा था। Dynamix के मीडियम जार की जो स्टील की लेयर है ना, वो थोड़ी सी मोटी है और ऊपर जहाँ पे ढक्कन लगता है ना, वो लिप भी थोड़ी सी बड़ी है, तो इससे हाथ कटने का डर नहीं रहेगा। और सुपर मिक्स के अगर हम लोग जार देखें तो वो थोड़ी सी पतली भी है और ऊपर से थोड़ी सी शार्प भी है। वेट में भी काफ़ी फ़र्क है। सुपर मिक्स का जार का वेट है 492 ग्राम, Dynamix के जार का वेट है 528 ग्राम। Dynamix का ढक्कन है 100 ग्राम का, सुपर मिक्स का ढक्कन है 70 ग्राम का। तो अगर ढक्कन के साथ देखें तो मीडियम जार में ही 67 से 70 ग्राम का फ़र्क आ गया है, जो काफ़ी होता है एक जार के लिए। एक और फ़र्क है, Dynamix का जार आप देखिए उसमें ऐसे डिम्पल्स बने हुए हैं, इसमें 4 डिम्पल्स हैं जो काफ़ी हेल्प करते हैं ग्राइंडिंग करने के लिए, और सुपर मिक्स में वो नहीं है। तो लास्ट में कंक्लूजन की बात करते हैं। अगर आप मेरे को पूछे तो मुझे आज भी sujata के मिक्सर ग्राइंडर दूसरे ब्रांड से ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये मैं थोड़ा सा पार्शियल इसलिए हूँ क्योंकि हम लोग 15 साल से ये ब्रांड यूज़ कर रहे हैं और हर जगह देखा है। इनकी रिलायबिलिटी बहुत अच्छी होती है और रफ़ यूज़ अगर आप करते हो तो भी अच्छे चलते हैं और ग्राइंडिंग भी बढ़िया होती है। और इसी वजह से आपका भाई कोई और ब्रांड का मिक्सी का प्रमोशन करता ही नहीं है, इसका भी नहीं कर रहा हूँ, इसी वजह से मैंने आपको इसकी बुरी बात भी बताई। अब अगर आपको मॉडल सेलेक्ट करना है तो बहुत सारे वीडियोज़ है यूट्यूब पर जहाँ पर आप कंपैरिजन देख सकते हो कि powermatic plus कैसा है, सुपर मिक्स कैसा है, Dynamix कैसा है। लेकिन अगर आप मुझे पूछोगे आज का ये कंपैरिजन देखने के बाद, तो मैं बोलूँगा कि आप Dynamix ही लीजिएगा, क्योंकि आप उसमें बड़ा जार में ब्लेंडिंग तो कर ही सकते हो। छोटा जार भी मिल रहा है चटनी बनाने के लिए और मीडियम जार भी मिल रहा है जो ऑलराउंडर होता है। तो ये एक कंप्लीट प्रोडक्ट है और पता नहीं कब इसमें हल्का वाला जार मिलने लग जाए। अभी तो मैंने रिसेंटली देखा था बहुत जनों को वो डिम्पल वाला जार मिल रहा है, तो आप Dynamix लेने का ही प्लान कीजिएगा। इसका गियर जो है वो भी मेटल का आता है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। और मैंने सुना है पैनासोनिक का एक मिक्सर ग्राइंडर आता है जो कि बहुत रिलायबल होता है, अगर उसका भी रिव्यू अगर आपको देखना है तो कमेंट ज़रूर से कीजिएगा। मिलता हूँ जल्द एक और वीडियो के साथ। Bye bye.